हेलो फ्रेंड्स तो स्वागत है आज के हमारे फूड व्लॉगिंग में आज हम अपने रसोई में बनाने वाले हैं पनीर काफी दिनों के बाद मुझे बनाने का मोका मिला है तो क्यों ना सोचे कि आज एक वीडियो ही बना लिया जाए मेरा कॉंटेंट हो जाएगा तो सब सब पहले मैं 500 ग्राम यह पनीर जो है उसको काट लिया हूँ और एक टमाटर और एक प्याज और इसको आज फोरन के लिए मिर्श और लहसंद और गैस को जलाते हैं और उसके बाद कढ़ाई गरम करते हैं और उसमें और डालते हैं और होस्टल में थाते थाते मन उप गया है ज पहले हम पनीर को फट्राइ कर लेंगे अ 할िये मैं और पकिल्स पहले पनीच को फट्राई करते हैं तो पनीर क को तक तक फट्राई करें ज्याड़ जाए कि तो मेरा पनीर पूड़ा अश्य तरस्द्र प्राई हो कर देंगे और फुरन देंगे केवल मेरे पास लासन और मीर्थ है उसके अलमा कोई फुरन नहीं है ना जीरा ना गुल मरिच तो आए इसी फुरन पर हम बनाते हैं काफी दिने के बाद मोका मिला बहुत अच्छा लगरा Yuk खाना बनाने उंको बहुत ज्याद माजा आता है तो जाइस इसमें त्याजा भूननने के बाद मिने चलिके डाल देते हैं और चबते मिक्स, करेंगे त्यागव मीक्षा अधोर poni heeng depend के लिए थिसको अच्छे से प्रेस्ट बनाना जिसको ऐसे पहले ही पानी डाल देंगे ताकि यह उधोरा Sally स Online अब ऊच्छानी और इसके बुज़ाकि इसको गल्ले में वहर अफसानी हो जाएगी और इसमें ढलते हैं हम लो теперь पानी में ही डाल लेने तक कि इसाथ साथ पकते रहे तो और अच्छा होता है कि मसाला इतना अच्छा पकता है उतना खाने में इसका स्वाद बढ़ता है तो आठ से दस मिट के बार देखिए इसके कलर कि इतना जाकास यानिक खुबूरत आ चुका है और उसके बाद अपने और सक्ता अंसार इसमें ग्रेवी डाल देंगे और ग्रेवी डालने के बाद पांच मिनट तक इसको ढख कर रखेंगे और फिर निकाल के इसमें पनीर डाल देंगे और फुरी से चलाने के बाद इसमें डालेंगे निम्बू और निम्बू डलने से क्या होता है वह सीग्रेट है अपलोड ड्रल कर ट्राइक कैसे लगा तो मेरा यहां पे पनीर कडाई कडाई पनीर रेडी है और उसके बाद रोटी मंगाते होटल से क्योंकि भूख लग गया था तो रोटी बनाने का समय नहीं है तो आईए अब इसको पनीर के साथ रोटी से खाते हैं आज के व्लोग करते हैं पिसमाथ मिलते हैं नेक्स व्लोग में टाप ले टेक क्यार बाए बाए